चलिए ध्यान दीजी आप बोड पे बोड पे ध्यान दीजी बोड पे क्या है Residential Status H.U.F सबसे पहले सर H.U.F समझना होगा क्या होता है H.U.F क्या होता है एक Family Member होता है मान लेते है फैमिली Member से मतलब क्या है सर एक कोई भी मान लो आप for example कोई भी आपका एक घर है इस घर के अंदर अगर हम माल लें जो member है ये member एक ही काम में लगे हुए हैं और इस member जो एक काम में लगे हुए एक घर के अंदर इनके अंदर बोलते हैं ना joint family सुना है ना joint family तो वही joint family को ही हम क्या बोलते हैं ह-u-f इसके अंदर सिर्फ Hindu participate कर सकता है सिर्फ Hindu इसके अंदर आपको अगर इस ह-u-f का अगर आपको member बनना है ना तो शर्ते हैं कुछ या तो condition number one आपको अगर कोई female है तो यहां के किसी भी male से शादी करोगे मान लेते हैं इस ह-u-f का नाम है मैंने मान लिया इस ह-u-f का नाम है A-B-H-u-f A-B-H-u-f यह एक हमारा organization है मैंने simple सी बात करी मैंने इनको बता दिया है वीडियो लैग हो रही है आप internet चेक करिए मेरी तरफ से बिल्कुल okay है मैं अभी doubt नहीं लूँआ मेरी तरफ से बिल्कुल okay है एक बार आप application close करके चालू करिए बाकी बच्चों का भी वीडियो लैग हो रहा है तो बता दिजिए आप और भी काफी सारे बच्चे हैं अगर कोई किसी बच्चे का smooth चल रहा है तो बता दिजिए ताकि मैं आगे continue करूँ लैग हो रही है तो एक काम करते हैं कि मैं एक मिनट मैं चेक कर लेता है अब ठीक है ठीक है चलो अब ठीक हो गया बच्चे कह रहे है चलिए तो मैं क्या कह रहा था मैं क्या कह रहा था ध्यान देना इधर ध्यान देना मैं क्या कह रहा था कि ये देखो समझना मत ज़रूरी है हाँ जी मैं क्या कह रहा था समझ ये के जो ये HUF है हुआ का मतलब joint family हो गया joint family में मान लेते हैं एक AB firm है अगर sir AB firm है तो AB firm के अंदर आप मान लो के इसके जो ये सारे हैं न ये जितने भी हैं इनको हम बोलते हैं member इनको क्या बोलते हैं अगर कोई भी female इसके अंदर member participate करना चाहती है तो किसी भी male से यहाँ पर शादी करेगी तो automatically इसकी member बन जाएगी अगर किसी male की बात करें यहाँ पर बनना चाहता है तो उसके लिए उसको इसी family में born होना पड़ेगा तब ही बन सकता है ठीक है अगर तीसरा condition अगर मान लेते हैं कोई बच्चा legally adopt कर लिया गया legally पूरे paper document के साथ तो भी इसका member वो बन सकता है मान लेते हैं कोई इसमें girls है उसकी शादी हो जाती है तो अगर कोई भी female है मान लेते हैं यह हमारी कोई भी female है अगर उसकी marriage हो जाती है तो ऐसे situation में वो इस हुएफ की member नहीं रहेगी हट जाएगी ठीक है अब मुद्दे की बात होती है जब सर यह हुएफ है न तो इस हुएफ के अंदर एक व्यक्ति बड़ा भी होगा जो इन सभी को control करके रखता है ठीक है इस हुएफ में एक ऐसा व्यक्ति भी होता है जिसकी सब को जितने भी छोटे छोटे व्यक्ति हैं इन सभी को इसकी बात माननी पड़ेगी यानि जिसे हम guardian बोलते हैं normally joint family में तो यह होगा हमारा एक व्यक्ति अब इस व्यक्ति को हम member का नाम ना देखे क्योंकि बड़ा व्यक्ति है तो अलग से status देते हैं जिसको बोलते हैं करता करता यह हिंदी वर्ड इंग्लिश वर्ड जो भी वर्ड समझो इसे करता ही बोला जाएगा बिल्कुल अगर आप इंग्लिश में भी theory लिखेंगे वहां पर करता ही लिखना है कुछ बच्चे सोच रहोंगे हिंदी वर्ड है करता अब सर मुद्दे की बात है हमें इस हुए हाइफ ए बी का residential status निकालने को बोला जाएगा वैसे practical question बहुत रेयर है पूछा जाएं theoretical आता है कि हो का residential status निकालने के लिए हमारे पास अभी तक residential अगर किसी का status हमने चेक है है तो सर यहां पे दो बाते थी एक था हमारा यहां पे बेसिक कंडिशन और एक था हमारा यहां पे एडिशनल कंडिशन यही था ना एक बेसिक कंडिशन और एक एडिशनल कंडिशन सर बेसिक कंडिशन के अंदर 182 दिन था और 60 दिन वाले बात कही गई है जो कि हमने देखा सर additional condition में भी दो बाते हैं एक है आपका two time resident और एक है 730 roughly मैं बताते जा रहा हूँ आपने तो देखी रखा है तो HUF के लिए ये वाला जो है ना आपका HUF के लिए ये वाला condition जो है ये नहीं apply होता HUF के लिए ये है ही नहीं HUF के लिए हम ये वाला तो देखते हैं लेकिन ये वाला नहीं देखेंगे तो सर इसके लिए क्या देखना है हम चेक करेंगे इसका business इसका business का control कहां से है हम ये चेक करेंगे यानि जो basic condition में 60 दिन और 160 क्योंकि कितने सारे member है देखो किस-किस का देखेंगे हम है ना तो 60 दिन वाला जो बात था ना और 182 दिन वाला बात वो हम HUF के केस में नहीं चेक करेंगे तो HUF के केस केस में चेक करेंगे business का कि अगर business का कोई भी decision business हो सकता है दो तरीके हो सकते है business है हमारा इंडिया में लेकिन ये control हो रहा है आउटसाइड इंडिया मैं for example ले लेता हूँ मैं example ले रहा हूँ जैसे मान लेते हैं कि कुछ ऐसी company है इंडिया के अंदर लेकिन सारे फैसले लिये जाते हैं उसके बाहर से सर ऐसी कौन सी company है मान लो कोई भी आप foreign company ले लो जैसे mcdonald ले लो या kfc ले लो या कोई भी company ले लो है तो इंडिया में लेकिन उसके सारे जैसे की आप जैसे कि मैं बात कर लूँ नाइकी इसके अंदर को जो भी बाहर के ब्रैंड यहां पर जाओगे तो बोलो कि अभी collection आया नहीं है यह आप mobile phone ही ले लो ओपो का mobile phone ले लो पहले कहां लॉंच होता है बाहर फिर आता है कहां decision all decision all decision अगर outside इंडिया हुआ तो तो भईया आप non resident बन गया मतलब आप का business बहले इंडिया मैं लेकिन आप decision कहां ले रहे हो सारा एंडिया से तो आप तो non resident हो decision का मतलब है सर decision का मतलब है major decision के हमने business का लाइन अब मतलब मेज़र डिसीजन है इसको बोला जाता है कि इंडिया बठ एंडिया से लहाँ बाहर रिया जा रहा है इसको अधिया के इंपंटभर भी नहीं मनें इक व्सको लिए इसका टेक्स ट्रीटमेंट अलग है हमें तो ये इस हैं या फिर नहीं है अगर एक भी decision भारत में लिया जा रहा है एक भी decision तो हम इसको बोलेंगे तुम बन गए R यानि तुम resident तो हो गए जैसे यहाँ पर क्या था सर 182 यह चेक करो लेकिन कोई भी फैसला भारत में लिया गया भारत के अंदर लिया गया तो क्या मान लेंगे तुम बन गए resident पहली condition अगर सारे के सारे फैसले भारत से बाहर लिये जा रहे हैं तो आप non-resident हो गए ठीक है ना अगर सारे फैसले ही भारत में लिये जा रहे हैं सारे decision से इंडिया में लिया जा रहा है तब तो आप resident ही हों अगर एक ले रहे हो तब भी भारत में resident बन जाओगे सारे इंडिया मिलोगे तब भी क्या माने जाओगे सारे बाहर होंगे तब non-resident होगे अगर आप बन जाते हो resident तो आपका check किया जाएगा additional condition तो sir additional condition इन सभी का check करेंगे नहीं सिर्फ additional condition करता का चेक किया जाएगा कि अगर करता additional condition दो बार resident हो जाता है और 730 दिन वाला condition complete कर देता है तो इसका status बन जाता है ROR अगर सिर्फ ये करता है और ये नहीं कर पाता तो NOR अगर ये ही नहीं करता तो NR तो यानि इसके status तो सर वही तीन है फरक कहां पे आया फरक आया सिर्फ और सिर्फ basic condition में फैसले के उपर अगर फैसला भारत के अंदर लिया जाता है एक भी तो भाई या तुम resident होके अब अगला check करेंगे लेकिन अगला किसका check करना है करता का check करना है करता का क्या देखना है दो बार resident होना चाहिए 10 सालों में और 730 दिन पिछले अगर यह सब complete करता है तो उसे हम बोल देंगे भाईया आप resident ordinary resident हो यह theory perspective से पूछा जाएगा हमारा वैसे सारा का सारा section जो है ना वो 6 के इर्द गूमता है तो यह हमारा 6B आ जाता है 6 2 के अंदर आ जाता है 6 1 में individual आ जाता है 6 2 के अंदर और वैसे भी मैंने कहा section पे आपको इतना focused मैं इसलिए कह रहा हूँ अगर कोई बच्चा section के साथ याद करता है बहुत अच्छी बात है लेकिन अगर आप complete section के चक्कर में आप concept छोड़ते जा रहे हो तो दिखताता है यानि दोनों चीजे complete हो या तो आपको concept clear हो तो हो सकता है तो किसी भी हुए का residence कैसे determine होता है आपको समझ में तो आपको basic condition की जगह पर क्या आ जाता है उसके decisions और additional condition विल्कुल वैसा ही रहता है जैसा कि हमने individual में सीखा लेकिन additional condition किसका check होगा करता था होगा clear तो चलिए मैं इसको लिख देता हूँ कि हुए का हम residential status निकालेंगे तो अगेन इसके उपर आपको practical देखने को मिलेगा नहीं क्योंकि exam में बहुत rare पूछा जाता है books market में आ गई या आप books ले लो सर पहला point basic condition तो है नहीं business control business control इसके बाद additional condition ध्यान देने वाली बात है यहाँ पर दो बाते हो सकती है सर कंट्रोल बिजनस की बात करें तो दो बाते तीन बाते हैं basically देख लिए ठीक है या तो फुल कंट्रोल होगा इंडिया से या होगा पार्टली कंट्रोल इंडिया से या होगा नोट कंट्रोल या कंट्रोल फ्रॉम आउट्साइड इंडिया फुल्ली कंट्रोल फ्रॉम आउट्साइड इंडिया देखिए तीन बाते हैं ये सर इन दोनों केसिस के अंदर वो क्या माना जाएगा बताओ कि अगर ये वाला कंटीशन हुआ तो समझ मैं ही बात आपको जो मैंने समझाया बाते बस उसको मैं एक बार लिख दे रहा हूँ ताकि आपको एक्जाम टाइम पे एक बार याद करने में इसे लिए हो बाकि आपको नोट्स में भी मिल जाएगा बुक्वे में गीवन होगा एडीशनल हम जब भी चेक करेंगे तो एडीशनल कंडीशन किसके लिए करेंगे फोर आउनली करता सिर्फ ये चेक होगा सर करता के लिए सर करता के लिए जब आप चेक करोगे तो क्या चेक करोगे करता के लिए अगेन दो चीज़े है Additional Condition No.1 और Additional Condition No.2 एक है Additional Condition No.1 एक है Additional Condition No.2 सर, Additional Condition No.1 क्या है? Additional Condition No.1 है Two Time Resident Out of 10 Year या Out of कह दो Last 10 Year Last कह रहा हूँ, Simple में Preceding होता है वैसे Last 10 Year सर, यहाँ पे यहाँ पे 730 Days इन लास्ट कितने साल? 7 Year यह है जी हमारा Additional Condition यह HUF का Residential Status हो जाता है हमारा खतम Practical Question बहुत rare पूछे जाते हैं और अगर पूछे भी जाएंगे तो आप इसली बता दूगे एक कोशन है वैसे बुक में अभी देख लेंगे क्लियर है आपको कोई दिकत तो चलिए एक कोशन भी देख लेते हैं हम कोशन कोशन मैंने यहां रखा है नहीं रखा कि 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 चलिए अभी कुश्चन दिखाते हैं इतने आप नोटिंग कर लीजिए मैं कुश्चन इंसर्ट कर देता हूं सकता है एप नोटके सी इंसर्ट कर देता हैं curves है सकता है पहल बखेता हैだ वैसा है स क्छिए कर देती है ये ये नहीं को लुरात झाल झाल